हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ Kairi ka Panna बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और इसकी खास बात ये रहेगी कि इसको आप एक बार बनाकर रख ले तो छः महीने तक इस्तेमाल कर सकते हो। दूसरा, आपको ना तो चाशनी बनाने की ज़रूरत है और ना ही कैरी को अलग से बॉईल करने की। एक ही स्टेप में हम इसको बनाकर तैयार करेंगे। बनाने में बिल्कुल आसान है। दूसरा, हम इसको आज शक्कर से ना बनाकर गुड़ के साथ में बना रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाएं। Kairi ka Panna बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिए हैं 500 ग्राम कच्ची कैरी, बिल्कुल टाइट सी कैरी है, एकदम ताज़ा सी। यहाँ पे पन्ना बनाने के लिए आपको बिल्कुल फ्रेश कैरियों का इस्तेमाल करना है, एकदम ही टाइट। जो हल्की सी लूज हो जाती हैं, नरम हो जाती हैं, वो कैरी आप बिल्कुल भी ना लें। सबसे पहले कैरी को बिल्कुल अच्छे से धो लेंगे पानी से और फिर हम इसका छिलका निकाल लेंगे, क्योंकि कैरी को जो है छीलने के बाद में नहीं धोया जाता है, इसलिए पहले अच्छे से धोकर उसको फिर आप इसका छिलका निकाल कर इसको कट करें। कैरियों का छिलका हमने हटा दिया है। अब इसको कट कैसे करना है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसको अलग से बॉईल नहीं करेंगे और कुछ ज़्यादा झंझट करने की इसमें आपको ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको कैरियों के इस तरह के छोटे स्लाइस कर लेने हैं। उसके बाद में इसको साइड में रखते हैं और अगली तैयारी में हमें क्या करना है, इसके लिए मीठा तैयार करना है। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ 50 ग्राम शक्कर और 150 ग्राम गुड़। इसी के साथ में हम बनाकर तैयार करेंगे। अगर आप इसे अकेले शक्कर से बनाना चाहते हैं तो भी बना सकते हो और अकेले गुड़ से बनाना चाहते हैं तो भी बना सकते हो, लेकिन दोनों का जो टेस्ट होता है ना बहुत ही बढ़िया आता है पन्ना के अंदर। आप इस तरीके से मिक्स करके बना लीजिए। अब इसको साइड में रखते हैं और पन्ना बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे गैस के ऊपर एक पैन रख लिया है। पैन में हमें कुछ नहीं डालना है, सीधा ही जो हमने कैरी कट किया है वो डाल लेंगे। और इसके बाद में इसमें हमें थोड़ा सा पानी डालना है। यहाँ पे आपको अलग से कुछ भी झंझट करने की ज़रूरत नहीं। इसके अंदर थोड़ा सा एक कप के जितना आप पानी डालें और इन कैरियों को आप लगभग 2 से 3 मिनट तक इस समय पका लें। ढक्कन लगा देते हैं और इसको पकने देते हैं। जब आपको लगेगा इसके अंदर इस तरह से बॉईल आ गया है और जो कैरी के स्लाइस हैं ये हल्के से फूल कर सॉफ्ट हो गए हैं, तो समझिए यहाँ पे कैरी जो है अच्छे से पक चुकी है। उसके बाद में आप इसको काट कर भी चेक कर सकते हो। यहाँ पे इसको पकने में सिर्फ 2 मिनट का टाइम लगा है और यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ, ये बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। जैसे ही हम दबा रहे हैं ये अच्छे से मैश हो रही है। बस इतना ही इसको हमें यहाँ पे पकाना है। उसके बाद में हमें क्या करना है, इसको ये स्पैटुला की सहायता से इस तरीके से अच्छे से मैश कर लेना है इसी के अंदर। जब आपको लगेगा ये इस तरह से मैश हो गया है, कोई स्लाइस भी इसके अंदर बचता है तो कोई बात नहीं है, जो गुठली वाला भाग होता है उसमें पतला सा जो हार्ड स्लाइस होता है वो बच जाता है, तो कोई बात नहीं है। ऊपर से डाल देंगे इसके अंदर हम मीठा, यहाँ पे शक्कर और गुड़ जो हमने अभी अभी तैयार किया था तोड़कर उसको डालेंगे और इसको इसके अंदर अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे आप बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड कर दें, इसमें आपको ज़्यादा पानी एकदम से ऐड नहीं करना है। जब इसमें ज़रूरत लगे तो बिल्कुल थोड़ा सा पानी आप ऐड करें, क्योंकि ना तो कैरी को पकने में ज़्यादा पानी चाहिए हमें और ना ही इसमें हमें चाशनी बनाने का कोई झंझट है। हम जो ज़रूरत के अनुसार थोड़ा थोड़ा पानी डाल रहे हैं, उसी में ये तैयार हो जाएगा। अब बारी है इसमें पुदीना का पेस्ट डालने की। तो यहाँ पे मैंने पुदीना को पीस कर तैयार कर लिया है और ये पेस्ट बना लिया है। पुदीना कैसे पीसा है मैंने, यहाँ पे ग्राइंडर जार में केवल पुदीना डाला है, उसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया और इसको हमने एक दो मिनट चला लिया है। तो ये बारीक इसका पेस्ट हो गया है। तो ये भी इसके अंदर डाल देंगे। जैसे ही हमने गुड़ डाला है, इसमें बॉईल आ गया है, उसके तुरंत बाद हमने इसमें पुदीना डाल दिया है। पुदीना डालने के बाद में इसके जार में थोड़ा सा पानी डालकर पूरा निकाल लेंगे और इसी में डाल देंगे। साथ में डालेंगे हम यहाँ पे एक छोटा चम्मच नमक। मैंने आधा छोटा चम्मच रेगुलर नमक और आधा छोटा चम्मच लिया है काला नमक, दोनों एक चम्मच ले लेंगे। इसके बाद में इसमें डालेंगे एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर। साथ में डालेंगे इसमें एक छोटा चम्मच काली मिर्ची का पाउडर। आपको पसंद है तो डाल लें, नहीं तो आप स्किप कर सकते हो। इनको अच्छे से मिला लेंगे इसके अंदर और इसको हमें मसाले डालने के बाद में, गुड़ डालने के बाद में केवल दो तीन मिनट तक पकाना है मीडियम फ्लेम पे। अब मसाले डालते ही इसके अंदर आपको झाग दिखाई देंगे। जैसे ही ये पकेगा झाग कम हो जाएंगे। उस समय हम इसके अंदर एक से दो नींबू ऐड कर देंगे। इससे होगा क्या कि एक तो जो हमने इसके अंदर शक्कर वगैरह डाली है ये जमेगी नहीं, बिल्कुल ये अच्छे से लिक्विड बना रहेगा। दूसरा इसका जो स्वाद है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है खटाई के कारण। मैंने यहाँ पे एक नींबू डाला है, आप इसमें एक दो या फिर ज़्यादा नींबू भी डाल सकते हो, जैसा खट्टा आपको पसंद हो। अब इसको हमने दो मिनट तक इस तरीके से पकाया है। दूसरा दोस्तों, आप सोच रहे होंगे हमने ये गुड़ के साथ में क्यों बनाया है, गुड़ गर्म होता है। हाँ, गुड़ गर्म होता है, लेकिन आप इसको किस तरह से ले रहे हैं ये उस पर डिपेंड करता है। अगर आप इसे ठंडे के साथ में लेंगे तो ये आपको ठंडक देगा और आप इसे गर्म के साथ में लेंगे तो ये आपको गर्माहट देगा। इसलिए आप बिल्कुल भी माइंड ना करें, बहुत ही हेल्दी सा आपका जो Kairi ka Panna है वो बनकर तैयार होगा। हमारी दादी थी वो बनाती थी गुड़ के साथ में, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता था, आप बनाकर देखना। अब इसको हमने गैस से नीचे उतार लिया है। अब इसको छान लेते हैं। यहाँ पे आपको मिक्सर वगैरह की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप इस तरीके से पन्ना बना रहे हैं तो सिर्फ आपको पकाने के बाद में छलनी में से अच्छे से छान कर लेना होगा। यहाँ पे छानने में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है, इसलिए ये छलनी में से निकलने में टाइम लेता है। वो इस तरीके से आप इसको छान कर और अच्छे से मिक्स कर ले, क्योंकि जो कैरी है उसका पल्प जो लास्ट में बचता है वो थोड़ा सा गाढ़ा रहता है। अब ये पन्ना बनाकर पीने के लिए बिल्कुल तैयार है। आपको बार-बार बनाना नहीं पड़ेगा, एक बार बनाकर रख लें तो ये छः महीने तक भी ख़राब नहीं होता है। आराम से स्टोर कर सकते हो। आपको जार में भरकर फ्रीज में रखना होगा। अब हमने गिलास के अंदर कुछ आइस क्यूब डाले हैं और ऊपर से हम एक बड़ा चम्मच इसके अंदर डालेंगे ये जो हमने पन्ना बनाकर अभी तैयार किया है ये, और ऊपर से डालेंगे इसमें ठंडा पानी।
बिल्कुल ही टेस्टी सा ये बनकर तैयार होता है और आपको बार बार बनाने का झंझट नहीं करना पड़ता है। आप इस तरीके से बनाकर एंजॉय कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा पना बनकर पीने के लिए तैयार हो गया है। अब आपको रखना किस तरह से है, मैंने यहाँ पे कांच का जार लिया है, धोकर अच्छे से साफ़ किया, उसको सूखा लिया, बिल्कुल भी पानी नहीं है, एकदम सूखा जार है। उसमें ये हमने जो पना का सिरप बनाकर रखा है ये डालेंगे, ऊपर से ढक्कन लगा देंगे और इसको रख देंगे हम फ्रिज के अंदर। अब जब भी आपको पना बनाना हो आप इसमें से निकालें और बनाकर एंजॉय करें। बहुत ही बढ़िया बनता है, आप ज़रूर बनाकर देखना। और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।